हेलो दोस्तों, मैं राजा अंसारी, Ansari Auto Garage में आपका स्वागत है, powered by S T S India. आज हम बात करने वाले हैं Vvdi mini key tool के बारे में, जो कि बहुत सारे हमारे टेक्नीशियन भाइयों का सवाल रहता है कि sir Vvdi mini key tool का काम क्या होता है और किसको ये Vvdi mini key tool लेना चाहिए। तो आज हम इसके ऊपर थोड़ा डिटेल्स में बात करेंगे। तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो Ansari Auto Garage को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको ये वीडियो हमारा अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो चलिए दोस्तों, आज हम इसके बारे में जानेंगे कि ये क्या-क्या काम करता है Vvdi mini key tool और किसको लेना चाहिए किसको नहीं लेना चाहिए। तो सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगा कि अगर आप कोई भी गाड़ी, अगर आपके पास डिकोड गाड़ी आती है जो कि डिकोड होती है पहले से ऑलरेडी, तो आप उसका काम के लिए जब जाते हो, जब काम करने जाते हो, प्रोग्रामिंग के लिए जाते हो, प्रोग्राम करने, तब प्रोग्राम फेल होता है बार बार। तो आपको एक चीज़ तो पता नहीं चलता है कि वो गाड़ी के अंदर ट्रांसपोंडर भी होता है, चाबी के अंदर ट्रांसपोंडर लगा होता है, तो ट्रांसपोंडर आपका अच्छा है या नहीं है। तो सबसे पहले तो वो आप इसके अंदर चेक कर सकते हो। सबसे पहले तो हम इसके अंदर ट्रांसपोंडर डालेंगे। यहाँ पे हमने ट्रांसपोंडर लगा दिया है और एक बार इसको प्रेस करेंगे, I D forty six जो भी आपका I D रहेगा वो बता देगा। उसके अलावा आप इसके अंदर रिमोट का फ्रीक्वेंसी चेक कर सकते हैं और आपको रिमोट ऑन है नहीं है, इसके लिए भी यूज में ले सकते हैं आप। तो इसके लिए इसको प्रेस करके रखना होगा। प्रेस करके रखने के बाद फ्रीक्वेंसी का यहाँ डिस्प्ले में आ जाएगा। उसके बाद आप रिमोट जैसे ही प्रेस करेंगे, लॉक अनलॉक जैसे ही प्रेस करेंगे, वैसे ही आपको यहाँ फ्रीक्वेंसी बता देगा और आपका रिमोट ऑन है ऐसा करके आपको पता चल जाएगा। उसके अलावा आप इसके अंदर आपको ये केबल से रिमोट जनरेट कर सकते हैं। यूनिवर्सल रिमोट बहुत सारे होते हैं जिनको आप इसके अंदर कनेक्ट करके किट में आप ये केबल लगाकर और Vvdi mini से कनेक्ट करके आप रिमोट जनरेट भी कर सकते हैं। और उसके अलावा सुपर चिप आपके पास अगर है, सुपर चिप अवेलेबल है आपके पास, और आपके पास समझ लीजिए कोई भी गाड़ी आई, I D forty six हो, फोर्टी सेवन हो, तो आप उसका चिप बना सकते हैं। तो ज़रा हम डिटेल्स में आज देखेंगे कि किस तरीके से, तो किस तरीके से हम सुपर चिप जनरेट करते हैं वो भी देखेंगे Vvdi mini से। और मिनी की टूल अगर आपके काम में, अगर आपको काम पड़ता है, आप जब भी प्रोग्रामिंग करने जाते हो, अगर गाड़ी का समझ में नहीं आता है, प्रोग्राम फेल होता है, उसका ट्रांसपोंडर ओके है या नहीं है, या चाबी सही है या नहीं है, तो उसके लिए आप ये चीज़ ले सकते हैं। और ये टूल लेने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर भी मिल जाएगा और आप हमें व्हाट्सएप पे भी मैसेज कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया आपको कुरियर फैसिलिटी अवेलेबल मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, देखेंगे आज हम Vvdi mini से कि हम किस तरीके से सुपर चिप को जनरेट करेंगे। यहाँ पे देखिए कि जैसा कि लिखा हुआ है जनरेट ट्रांसपोंडर करके ऑप्शन मिल जाता है आपको। तो जनरेट ट्रांसपोंडर में जब जाते हैं आप तो देखिए यहाँ बहुत सारे आईडी है, तो आपको टोटल आइडिया मिल जाती है। यहाँ आपको जिस डिवाइस का करना है, अभी हमारा ये डिवाइस कनेक्ट है, यहाँ देख लीजिए 96% चार्जिंग भी बता देगा आपको फ़ोन में कि कितना चार्ज है कितना नहीं है। तो सबसे पहले तो हम अभी एक ट्रांसपोंडर आपको जनरेट करके बताएंगे। जनरेट ट्रांसपोंडर में जाएंगे। जनरेट ट्रांसपोंडर में जाने के बाद यहाँ पे आपको ट्रांसपोंडर रखना है। हमने ट्रांसपोंडर अभी रख दिया है उसके अंदर। अभी जैसा कि आपने देखा ये ट्रांसपोंडर अभी I D forty six है, तो अभी हम I D forty six को जनरेट करेंगे। अभी ये Xhorse का एप्लीकेशन आता है, जैसा कि एक बार और बता देता हूँ, Xhorse का एप्लीकेशन आता है mini key tool करके। यहाँ पे आपके डिवाइस का सीरियल नंबर वगैरह भी दिख जाएगा। तो अभी हम जनरेट ट्रांसपोंडर में जाके अभी हमारा ट्रांसपोंडर सुपर चिप है और सुपर चिप I D forty six अभी है इसके अंदर जनरेट। अभी हम इसको I D forty seven generate करेंगे। तो सबसे पहले तो जनरेट अभी I D forty seven किसके लिए करना है, कौन सी गाड़ी के लिए करना है, तो जैसा कि आप देख सकते हैं होंडा, उसके बाद महिंद्रा अपना एक्स you we five hundred हो गया, सुजुकी हो गया, ब्रेजा हो गया। तो अभी किसके लिए करना है तो आपके ऊपर है, आपको जो भी करना हो। मैं आपको एक simple X U V five hundred का करके बता देता हूँ। एक्स you we five hundred पे जाएंगे आप, उसके बाद यहाँ जाने के बाद ओके करेंगे। ओके करने के बाद देखिए अभी I D forty seven करके आ गया Mahindra X U V five hundred और ट्रांसपोंडर का नंबर आ चुका है अपना। और जनरेट करेंगे, यहाँ जनरेट पे जैसे ही क्लिक करेंगे ये डिटेक्ट करेगा ट्रांसपोंडर को और ये देखिए complete within two second complete हो गया आपका। ये अभी ट्रांसपोंडर बन चुका है आपका एक्स you we five hundred के लिए। तो इस तरीके से आप इसमें अपना काम बहुत ही आसान तरीके से कर सकते हैं। अभी वापस अगर चाहेंगे आप तो इस ट्रांसपोंडर को और दूसरी गाड़ी का अगर जनरेट करना है, समझ लीजिए मेरे पास एक्स you we five hundred अभी नहीं है, अभी मैं इसको दूसरी गाड़ी में यूज लेना चाहता हूँ। अगर बोलेरो में I D forty seven आता है महिंद्रा बोलेरो के अंदर, उसका भी बना सकता हूँ मैं। यहाँ पे क्लिक करना है आपको, ओके करना है और जनरेट के ऑप्शन पे जाना है और जनरेट करना है। ये डिटेक्ट करेगा ट्रांसपोंडर और तुरंत विद इन सेकेंड आपका काम कंप्लीट। यहाँ जनरेट ट्रांसपोंडर कंप्लीट। अभी इसको हम रीड करके चेक करेंगे कि हमारा I D forty seven हुआ या नहीं हुआ। तो रीड करने के लिए अभी जाएंगे हम ट्रांसपोंडर में। यहाँ देखिए ट्रांसपोंडर क्लोन में आप जब जाते हैं तो यहाँ पे रीड का ऑप्शन आता है, रीड करेंगे। ये देखिए अभी हमारा I D forty seven करके रीड में बता दिया। तो ये आप यहाँ से रीड भी कर सकते हैं, बहुत सारा काम कर सकते हैं जो कि आपको इसमें Vvdi chip super chip में जाके आपको अगर I D eleven बनाना है मेरे को, ऐसा समझ लीजिए I D forty seven forty six तो ठीक है, I D eleven बनाना है या I D समझ के चलिए फोर्टी नाइन बनाना है तो आप वो भी बना सकते हैं। I D भी चेंज कर सकते हैं Vvdi mini के थ्रू, आपको ये काम हो जाएगा आपका। तो अभी हम I D eight C करेंगे।
एट सी में जाएंगे, सेटिंग बोलेगा ये। अब यहाँ पे ये जो सेटिंग बोलेगा तो हम ऑटोमेटिक पे लगा देंगे। ऑटोमेटिक पे लगाने के बाद क्या है कि ये जो इसका सेटअप होता है वो ऑटोमेटिक हो जाता है। फिर उसके बाद ओके करेंगे। ओके करने के बाद हमारा एट सी में कन्वर्ट हो गया अभी ये। अभी हम इसको रीड कर लेंगे जाके। जैसा कि देखिए ट्रांसपोंडर क्लोन में गया, मैं रीड किया। रीड करने के बाद आपको ये आईडी टोटली चेंज हो चुका है हमारा। और वापस अगर चाहेंगे तो वापस इसको आप 46, 47 कर सकते हैं। सुपर चीप अगर आपके पास है तो आपके लिए बहुत ही बेस्ट टूल है। उसके अलावा आपको रिमोट चेक करने के लिए, ट्रांसपोंडर चेक करने के लिए और उसके अलावा रिमोट जनरेट करने के लिए, ट्रांसपोंडर जनरेट करने के लिए बहुत ही बेहतर डिवाइस है। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आज का ये वीडियो आपको हमारा अच्छा लगा होगा। और वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Good bye, take care.